Hello friends, welcome to Margdarshan study point. दोस्तों, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, मैं आज इस वीडियो में जनरल साइंस के लगभग 20 क्वेश्चन ऐसे बताऊंगा दोस्तों जो हर एग्जाम में लगातार पूछा जाता है, इसीलिए दोस्तों आप इस वीडियो को ज़रूर लास्ट तक देखिए। दोस्तों, मैं आज इस वीडियो में RAILWAY GROPU D के लिए जो कि दोस्तों 20 क्वेश्चन बताऊंगा जो कि हमेशा एग्जाम में आता रहता है जनरल साइंस के क्वेश्चन। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि कौन सा ऊतक पादपों में जल के परिवहन का कार्य करता है? एंड दोस्तों तो इसका उत्तर हो जाएगा जाइलम। कौन सा ऊतक पादपों के जल का परिवहन का कार्य करता है? तो उत्तर होगा जाइलम। फिर दूसरा क्वेश्चन है कि पेप्टाइड बंध किसके बीच में उपस्थित होते हैं? तो दोस्तों उत्तर होगा अमीनो अम्ल। फिर दोस्तों तीसरा क्वेश्चन है कि यूरेसिल किसमें पाया जाता है? आरएनए में। तो दोस्तों यूरेसिल किसमें पाया जाता है? तो आरएनए में। फिर चौथा क्वेश्चन है कि फोटोग्राफी में उपयोगी यौगिक तत्व कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा सिल्वर ब्रोमाइड। फिर पांचवा क्वेश्चन है कि रसायन विज्ञान के क्षेत्र में सर्वप्रथम नोबेल पुरस्कार किसको प्रदान किया गया? तो इसका उत्तर होगा, होगा जे एच वांट हॉक को। फिर छठा क्वेश्चन है कि हाइड्रोजन का अवशोषण करने वाली धातु कौन सी है? यानी दोस्तों हाइड्रोजन का अवशोषण करने वाली धातु कौन सी है? तो उत्तर उसका होगा पैलेडियम। फिर दोस्तों सातवां क्वेश्चन है कि अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो इसका दोस्तों उत्तर होगा तार्टारिक अम्ल। फिर दोस्तों आठवां क्वेश्चन है कि किसी परमाणु के रासायनिक गुण किस पर निर्भर करते हैं? तो दोस्तों इसका उत्तर होगा परमाणु क्रमांक पर। फिर दोस्तों नौवां क्वेश्चन है कि मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी कौन सी होती है? यानी दोस्तों मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी कौन सी है? तो दोस्तों इसका उत्तर होगा ग्लूटियस मैक्सिमस। फिर दसवां क्वेश्चन है कि दर्द दूर करने वाली दवाओं को क्या कहते हैं? दोस्तों इसका होगा एनाल्जेसिक। यानी दोस्तों दूर दर्द दूर करने वाली दवाओं को क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसका उत्तर होगा एनाल्जेसिक। फिर दोस्तों ग्यारहवां क्वेश्चन है कि परमाणु जिनसे प्रोटॉनों की संख्या समान परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न रहती है क्या कहलाते हैं? तो दोस्तों इसका उत्तर होगा समस्थानिक। यानी दोस्तों कहता है कि परमाणु जिनसे प्रोटॉनों की संख्या समान और परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न रहती है क्या कहलाते हैं? दोस्तों इसका उत्तर होगा समस्थानिक। फिर दोस्तों बारहवां क्वेश्चन है कि पारे की मिश्र धातु को क्या कहा जाता है? दोस्तों इसका होगा अमलगम। यानी दोस्तों पारे की मिश्र धातु को क्या कहा जाता है? तो अमलगम। फिर दोस्तों तेरहवां क्वेश्चन है कि गाजर का रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? यानी गाजर का रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा कैरोटीन।
फिर दोस्तों चौदहवां क्वेश्चन है कि रडार की कार्य प्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित है? यानी रडार की कार्य प्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित है? दोस्तों इसका होगा रेडियो तरंग का परिवर्तन, यानी रेडियो तरंगों का परिवर्तन। फिर दोस्तों पंद्रहवां क्वेश्चन है कि अगर किसी वस्तु का फोकस अवतल दर्पण पर पड़ता है तो उसकी छाया कैसे बनेगी? यानी दोस्तों अगर किसी वस्तु का फोकस अवतल दर्पण पर पड़ता है तो उसकी छाया कैसे बनेगी? दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा अनंत। फिर दोस्तों सोलहवां क्वेश्चन है कि गन मेटल किसका अयस्क है? यानी गन मेटल किसका अयस्क है? दोस्तों तांबा, टीन और जिंक का, तीनों से मिलकर बना होता है गन मेटल, तांबा, टीन और जिंक का। दोस्तों सत्रहवां है कि किस पौधों का फल भूमि के नीचे पाया जाता है? यानी किस पौधों का फल भी भूमि के नीचे पाया जाता है? दोस्तों मूंगफली, इसका उत्तर हो जाएगा मूंगफली। फिर अठारहवां है कि वह यंत्र जिसके द्वारा तने की वृद्धि दर सही रूप में नापी जाती है वह कौन सा है? तो दोस्तों इसका होगा ऑक्जेनोमीटर। यानी वह यंत्र जिसके द्वारा तने की वृद्धि दर सही रूप में नापी जाती है वह कौन सा है? तो दोस्तों इसका होगा ऑक्जेनोमीटर। फिर दोस्तों उन्नीसवां क्वेश्चन है कि मनुष्य के रक्तचाप को किस धमनी से मापा जाता है? तो दोस्तों इसका होगा ब्रैंकियल धमनी। फिर दोस्तों बीसवां है कि सेकेंड में, यानी सेकेंड में लोलक की काल अवधि कितनी होती है? सेकेंड में लोलक की काल अवधि कितनी होती है? दोस्तों इसका हो जाएगा दो सेकेंड। तो दोस्तों मेरे पास यही बीस को क्वेश्चन जनरल साइंस का था, जो कि दोस्तों एक्सपेक्टेड क्वेश्चन सब यानी परीक्षा सब में आपके आ सकता है दोस्तों क्वेश्चन। इस क्वेश्चन को आप जरूर अच्छा से देख लीजिए दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो पर आप एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और दोस्तों इसके साथ ही आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच दोस्तों।